अमेरिका के नवनर्वाचित राश्ट्रपती होने के बाद डॉनल्ड ट्रॉम्प ने पहली बार प्रेस कॉंफरेंस की ट्रॉम्प के प्रेस कॉंफरेंस में रश्या हैकिंग का मसला चाया रहा इस हैकिंग को लेकर ट्रॉम्प ने अमेरिका खूफी एजंसियों को ही लतार लगा दी मीडिया के सवालों पर उन्होंने पहली बार ये बाते कही की राश्ट्रपती चनाव के दौरान की गई हैकिंग रूस की और से हो सकती है लेकिन निश्यतार पर ये नहीं कहा जा सकता क्यूंकि चीन सहित कई देश अमेरिकी साइबर स्पेस में लगातार सेंद मारते रहते हैं डॉनल्ड ट्रॉम्प ने कहा असल में कुस दन पहले ऐसे डॉकिमेंट्स लीक हुए थे जिन में दावा किया था कि रूसी अधिकारियों के पास ट्रॉम्प की आपत्ति जनक वीडियो है लेकिन ट्रॉम्प ने लीक हुए उन डॉकिमेंट्स को बे बुनियाद और जूटा बताया और कहा कि इसके लिए अमेरिकी खूफी एजनसियां जिमदार है